जय श्री स्वामीनारायण, सुप्रभात। आज हम नाइन चैप्टर करेंगे, जिसका नाम है नया नवेला मौसम। आपको page number sixty eight open करना है, इसमें है, ठीक है? तो हम यहाँ शुरुआत करेंगे फ़र्स्ट पैराग्राफ से। सुबह के सात बजे थे। माँ ने मीनू को उठाया और नहा धोकर नई फ्रॉक पहनने को कहा। अब क्या हुआ था? एक मीनू नाम की लड़की है। सुबह के सात बजे उसकी माँ उसको उठाती है और बोलती है कि जा, जल्दी से नहा धोकर ये नया फ्रॉक है वो पहन ले। फ्रॉक पीले रंग की थी। मीनू को फ्रॉक बहुत पसंद आई। वह तैयार होकर दादाजी के पास आई। फ्रॉक कैस, कौन से रंग की थी? पीले रंग की थी। और वो फ्रॉक वो मीनू को बहुत पसंद आई थी। वो तैयार हो गई ऐसे अच्छे से और फिर दादाजी के पास जाती है। दादाजी ने भी पीले रंग का कुर्ता पहना हुआ था। उन्होंने भी कौन से रंग का कुर्ता पहना था? पीले रंग का। मीनू ने भी पीले रंग रंग का फ्रॉक था पहना, ठीक है। उसके बाद मीनू बोलती है, देखिए दादाजी, मेरी नई फ्रॉक। वो अपनी नई फ्रॉक है उसके दादाजी को दिखाती है। आप भी ऐसा करते हो ना, कुछ भी नया पहनते हो, लेकर आते हो तो किसी ना किसी को दिखाते हो। और सबसे ज़्यादा दादा दादी, मम्मी पापा तो लेके देते, इसलिए दादा दादी को या नाना नानी को ऐसे दिखाते हैं। तो यहाँ पे मीनू ने अपने दादाजी को अपनी नई फ्रॉक दिखाई। फिर दादाजी बोले, वाह वाह, बहुत सुंदर लग रही है। दादाजी ने उसकी तारीफ़ की कि बहुत अच्छा लग रहा है। मीनू बोलती है, दादाजी आज घर में सभी ने पीले रंग के कपड़े क्यों पहने हुए हैं? उसको क्वेश्चन हुआ कि पीले रंग का फ्रॉक मम्मी ने दिया मुझे, तो सामने दादाजी भी पीले रंग का कुर्ता पहन के बैठे, तो सबने ऐसे पीले रंग के कपड़े क्यों पहने हैं? तो दादाजी उसका आंसर देते हैं, क्योंकि आज वसंत पंचमी है। यह वसंत पंचमी का पहला दिन होता है। वसंत ऋतु सर्दी और गर्मी के बीच का मौसम होता है। अभी कौन सा दिन था आज? वसंत पंचमी का दिन था। तो वसंत पंचमी के पहले दिन है, उस दिन पीले रंग के सब कपड़े पहनते हैं। वो क्या होता है वसंत? तो वसंत ऋतु का जो पहला दिन होता है वो वसंत ऋतु सर्दी और गर्मी के बीच का मौसम होता है। ना उस दिन सर्दी होती है बहुत और ना ही गर्मी होती है, तो उसके बीच का मौसम होता है। आपको पता है वसंत पंचमी के दिन और क्या होता है? वैसे तो हर साल हमारे हम स्कूल में जाते हैं, पर ये बड़े बच्चे हैं ना, वो पता है ना, वो बजाते हुए, बोलते हुए मंदिर में जाते हैं। तो यहाँ पे हमारे यहाँ पे स्वामीनारायण भगवान ने शिक्षा पत्री लिखी थी, उसका दिन है वसंत पंचमी। तो उस दिन शिक्षा पत्री की पूजा होती है और सब एक बार पूरी शिक्षा पत्री पढ़ते हैं, क्योंकि उसी दिन पूरा दिन में स्वामीनारायण भगवान ने पूरी शिक्षा पत्री लिखी थी। तो यहाँ पे दूसरे लोग भी उसको कैसे मनाते हैं, तो ये उसके लिए पूरी ये कहानी है, ठीक है। फिर मीनू ने बोला, मतलब वसंत पंचमी में न तो सर्दी होती है और न ही गर्मी, तो फिर कैसा मौसम होता है दादाजी? उसको क्वेश्चन हुआ कि आपने बोला कि न गर्मी होती है न सर्दी होती है, तो फिर कैसा मौसम होता होगा? इस तरह से मीनू के दिमाग में क्वेश्चन आया, तो उसने अपने दादाजी को ये क्वेश्चन पूछा। तो दादाजी का इसका, दादाजी उसका आंसर देते हैं। तो ये सिक्सटी नाइन पेज नंबर में, इस ऋतु के आने पर सर्दी कम होने लगती है और मौसम सुहावना हो जाता है। मीनू, चलो बाहर बगीचे में चलते हैं, वहाँ तुम महसूस करोगी कि मौसम में क्या बदलाव आया है। तो दादाजी ने और एक्सप्लेन किया अच्छी तरह से कि इस ऋतु में क्या होता है। तो सर्दी कम हो जाती है और मौसम है वो बहुत सु सुहाना लगता है। तो आप अगर इस मौसम को जानना चाहते हो तो आपको भी क्या करना पड़ेगा, बाहर जाके देखना पड़ेगा। तो वसंत पंचमी के दिन आप बाहर जाके देखना कि कैसा मौसम है। तो यहाँ पे दादाजी ने भी बोला कि इस मौसम को जानने के लिए हम बाहर चलते हैं और फिर आप खुद महसूस करना कि कैसा बदलाव आया है मौसम में। तो मीनू बोलती है, चलिए दादाजी। फिर दादाजी कहते हैं, देखो मीनू, बाहर जाते ना, उसके बाद दोनों बाहर जाते फिर दिखाते, देखो मीनू, पेड़ों पर कितने नए और चमकीले पत्ते आ गए हैं, चारों ओर फूल ही फूल खिले हुए हैं। वहाँ पे पूरा मौसम दिखाते कि देखो पेड़ों में नए पत्ते आए हैं और चारों ओर कैसा है, फूल फूल ही दिखाई देते हैं। वसंत ऋतु की वसंत ऋतु ही ऐसी होती है जहाँ पे नए पान फूल फल सब आते हैं। तो मीनू कहती है, हाँ दादाजी, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है। उन पेड़ों के नीचे तो देखिए पुराने पत्तों का कालीन सा बिछा हुआ है। तो तब है ना पुराने जो पत्ते हैं ना सब उतर जाते हैं, तो वो सब नीचे कालीन जैसा लगता है। कालीन मतलब ऊन और सूती कपड़े का नीचे बिछोना होता है ना, वो बिछोना, बिछोने जैसा लगता है। फिर दादाजी कहते हैं, मीनू, इस मौसम में पेड़ों के पुराने पत्ते झड़ जाते हैं और उनमें नए नए पत्ते आने लगते हैं। दादाजी और एक्सप्लेन करते हैं कि पत्ते हैं वो झड़ जाते हैं और नीचे गिर जाते हैं और उसकी जगह क्या होता है, नए नए पत्ते आने लगते हैं।
फिर मीनू बोलती है, दादाजी, मुझे वसंत का मौसम बहुत अच्छा लगता है। वसंत में सब कुछ कितना सुंदर लगता है। मीनू ने कहा कि कितना अच्छा मौसम है, कितना सब सुंदर लगता है, तो ये सब मुझे अच्छा लगता है। फिर दादाजी, यह मौसम तो सभी को अच्छा लगता है, इसीलिए तो इसे ऋतुराज भी कहा जाता है। मतलब यह मौसम है वो सबको अच्छा लगता है, क्योंकि ना ही सर्दी होती है ना गर्मी होती है, इसलिए सबको अच्छा लगता है, इसलिए उसको ऋतुराज कहा जाता है। होली का त्यौहार भी इसी ऋतु में आता है। होली का जो त्यौहार होता है ना, वो भी वसंत ऋतु वाले में ही आता है। तो फिर मीनू बोलती है, होली तो मेरा मनपसंद त्यौहार है, इस बार भी मैं अपनी सहेलियों के साथ खूब होली खेलूँगी। वो कहती है कि मैं हर बार इस तरह से होली खेलती हूँ और होली मेरा सबसे अच्छा त्यौहार है, तो मैं इस बार भी हर बार की तरह सहेलियों के साथ बहुत सारी है होली खेलूँगी। फिर दादाजी बोलते हैं, ज़रूर खेलना, पर अभी चलो हम एक पौधा लगाते हैं। होली आए तब खेलना, पर अभी एक काम करना है। क्या करना है? तो एक पौधा लगाना है। अब पीछे वाला पेज ओपन करना है, सेवेंटी नंबर का। मीनू पूछती है दादाजी को, लेकिन क्यों दादाजी? तो दादाजी उसका आंसर देते हैं, वसंत ऋतु का स्वागत करते हैं। तुम जानती हो, जो पौधा तुम रोपोगी वह तुम्हारे साथ साथ बड़ा होगा। पौधे के रूप में तुम्हें एक दोस्त भी मिल जाएगा। वो उसको बताते कि आ, ये पौधा हम क्यों लगाएँगे, ऐसा पूछा ना मीनू ने, तो आंसर देते दादाजी कि ये पौधा अगर हम लगाएँगे तो तुम जैसे बड़ी होगी ना वैसे ही पौधा भी बड़ा होगा, इसलिए तुम्हें एक पौधे के रूप में अच्छा दोस्त मिल जाएगा। तो मीनू बोलती है, मेरा दोस्त, फिर तो बहुत मज़ा आएगा। वो खुश हो जाती है बहुत और बोलती है कि मुझे एक दोस्त मिलेगा तो मुझे बहुत मज़ा आएगा। मीनू और दादाजी ने मिलकर एक गड्ढा खोदा और पौधा रोप दिया। अपने उस दोस्त की देखरेख का जिम्मा मीनू ने लिया। अब वहाँ पे एक गड्ढा खोदा और उसके अंदर एक बीज और एक पौधा रोपा, और फिर वो जो पौधा था वो हम रोप तो देंगे पर उसकी देखभाल भी करनी चाहिए ना। तो मीनू ने इसकी, इसका जिम्मा लिया, मतलब उसकी जवाबदारी ली पौधे को बड़ा करने के लिए पानी, खाद और आसपास जो दूसरा घास उगता है उसको निकालना, ये सब करना पड़ता है। तो ये जिम्मा है, जवाबदारी है, किसने ली? मीनू ने ली, ठीक है, क्योंकि वो उसका दोस्त बन गया था। चलो ये चैप्टर ख़त्म हुआ। अभी आज आपका वर्क।
तो सबसे पहले सी डब्ल्यू में नए पेज में ऊपर मार्जिन में आपको लिखना है नाइन चैप्टर का नाम, नाइन करके नया नवेला मौसम, ठीक है। उसके बाद आपके पास जो सेवेंटी पेज नंबर में शब्दार्थ है वो लिखने हैं। हम शब्दार्थ एक बार समझ लेते हैं। सबसे पहले है ऋतु, तो होता है मौसम। ऋतुराज मतलब ऋतुओं का राजा, सुहावना मतलब सुंदर, और रोप दिया मतलब बो दिया, लगा दिया, ठीक है। तो ये शब्दार्थ आपको वन टाइम सी डब्ल्यू में लिखना है, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी वन पेज नंबर में सही उत्तर पर राइट लगाइए। तो ये आपको टिक करने हैं टेक्स्ट बुक में, और फिर लिखने हैं सी डब्ल्यू में भी लिखने हैं और एच डब्ल्यू में भी लिखना है, ठीक है। तो हम पहले सोल्व करेंगे। मीनू दादाजी के साथ कहाँ गई? बगीचे में, रसोई घर में या छत पर? तो मीनू कहाँ गई थी? बगीचे में। तो पहले में राइट करना है। माँ ने मीनू को पहनने के लिए क्या दिया? कुर्ता, लहंगा या फ्रॉक? क्या दिया था? फ्रॉक। हाँ, तो फ्रॉक वाले में तीसरे में राइट करना है। उसके बाद थर्ड वाला है, दादाजी ने किस रंग का कुर्ता पहना हुआ था? नीला, लाल या पीला? कौन सा था? हम्म, क्या आएगा? पीला। तो पीले में राइट करना है। तो आपको ये इंडेक्स में आज की डेट लिख कर लिखना है, सही उत्तर पर राइट लगाइए। और फिर ये तीनों के तीनों आपको सी डब्ल्यू में और एच डब्ल्यू में दोनों में अच्छी राइटिंग करके ऊपर की लाइन को टच करके लिखना है, ठीक है। तो ये आपका सी डब्ल्यू का वर्क भी हो गया और एच डब्ल्यू का वर्क भी हो गया, ठीक है। धन्यवाद।